Dear viewers, welcome back to the channel. आज के दिन S Presso, Swift, Ignis और महिंद्रा स्कॉर्पियो का crash test किया गया Global Ncap के द्वारा, और इन सभी व्हीकल्स का crash test रिजल्ट कैसा रहा वही इस video में हम आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहे हैं। सो video काफ़ी अच्छा होने वाला है, video को लास्ट तक ज़रूर देखें। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर video का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। दोस्तों एक बात मैं बताना चाहूँगा, अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं कि अगर आपको crash test में आपकी कार को एक स्टार मिले हैं तो आपके किस पार्ट में ज़्यादा इंजरीज आने के चांसेस हैं, दो स्टार मिले हैं तो किस पार्ट में, तीन स्टार मिले हैं तो किस पार्ट में, डिटेल्ड में मैंने video बना रखा है महीनों पहले। अगर आप उस video को देखना चाहते हैं और डिटेल में जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको video का लिंक मिल जाएगा और video को ज़रूर जाकर चेक करें। पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस video के बारे में। बात करें अगर S Presso की, तो S Presso को चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए जीरो स्टार जबकि एडल्ट के लिए एक स्टार मिला है। अगर हम डिटेल में जाते हैं तो S Presso के एडल्ट के लिए 34 पॉइंट्स में से 20.03 पॉइंट्स मिले हैं एडल्ट के लिए। चाइल्ड की बात करें तो 49 में से 3 पॉइंट, जी हाँ आप सही सुन रहे हैं, ओनली 3.52 पॉइंट्स केवल मिले हैं। अगर बात करें वहीं Swift की, तो Swift का भी आज ही के दिन crash test किया गया, जिसमें इसको अडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए एक स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए भी एक ही स्टार मिला है। पॉइंट्स की बात करें तो 34 में से 19.19 पॉइंट्स मिले हैं Swift को अडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए, जबकि 49 में से 16.68 पॉइंट्स मिले हैं चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए। और बात करें Ignis की, तो Ignis को भी अडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए एक स्टार जबकि चाइल्ड के लिए जीरो स्टार्स मिले हैं। 34 पॉइंट्स में से 16.48 पॉइंट्स मिले हैं अडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए, जबकि 49 में से 3.86 पॉइंट्स सिर्फ मिले हैं चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए। तो मारुति के इन तीनों कारों का crash test किया गया। इसी के साथ महिंद्रा ScorpioN का भी crash test किया गया, जिसका रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहा। अगर हम बात करें इसके NCAP crash test के रिजल्ट की, तो आपको महिंद्रा ScorpioN में 5 में से 5 स्टार्स मिल जाते हैं अडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए, जबकि 3 स्टार्स मिलते हैं चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए। महिंद्रा ScorpioN को अडल्ट ऑक्यूपेंट्स के 34 पॉइंट्स में से 29.25 पॉइंट्स मिले हैं, जबकि चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के 49 पॉइंट्स में से 28.93 पॉइंट्स मिले हैं महिंद्रा ScorpioN को। तो आप देख सकते हैं महिंद्रा कंटिन्यू अच्छे प्रोडक्ट खासकर सेफ्टी के मामले में देती जा रही है। मारुति सुजुकी को भी महिंद्रा और टाटा की तरह सेफ्टी के मामले में काम करने की ज़रूरत है।
तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के साथ यही जानकारी शेयर करनी थी। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का दिन शुभ हो। Thank you for watching.